हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक और स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। तो आज हम लिखेंगे दो कठिन शब्द, जिनको हम बोल के लिखेंगे। साथियो, हाँ जी, साथियो। बेटा जैसे अक्षर हम बोलेंगे वैसा ही लिखेंगे। हमने बोला सा, सा यानी कि सा के साथ हमारी आ की आवाज़ है, तो हमने आ की मात्रा लगाई। सा थी, हाँ जी थी, था को छोटी की मात्रा, सा थी यो, साथियो। हाँ जी, आगे हम एक शब्द और लेते हैं, जानकारी। हाँ जी, जा, जा बनाएंगे, सीधी लाइन लेंगे, बीच में शुरू करेंगे, नीचे जा, आ की आवाज़ है, आ की मात्रा। न, चोंच वाला न, का, जितनी गोलाई आगे से इतनी गोलाई पीछे से, का, री, रा को बड़ी की मात्रा, जानकारी। अब बेटा आपको ये दो दो लाइनें छोड़ के आपने इसकी दोहराई करनी है, बोल के लिखना है, सुंदर लिखना है, मात्रा की पहचान करनी है। आगे बेटा हम ले रहे हैं, आज हम सीख रहे हैं मात्रा पदेन, मात्रा पदेन की। बेटा आप ही देखो कि मात्रा पदेन की क्या होती है, जिसके अंदर खड़ी पाई के व्यंजन, व्यंजन होते हैं। खड़ी पाई व्यंजन की सीधे सीधी लाइनें होती हैं, सीधी लाइनें, ठीक है। अब जैसे मानो ये हमारा क है, ये क लिखा है, तो ये सीधी लाइन आ गई ना बेटा ये हमारी, तो ये क्या है हमारी, ये खड़ी पाई है। अगर ऐसे सीधी लाइन के अगर कहीं पे हमारे व्यंजन आते हैं, ठीक है, तो उनके अंदर सीधी लाइन के पैर के अंदर तिरछी लाइन होती है, जिसको हम पदेन की मात्रा कहते हैं, जिसको हम पदेन की मात्रा कहते हैं। हाँ जी बेटा, आपको समझ आया पदेन की मात्रा क्या होती है, कैसे होती है, पदेन की मात्रा कहाँ लगती है?
खड़ी पाई के व्यंजन यानी कि क से लेके ह तक, क से लेके ह तक जिसके अंदर बीच में सीधी लाइन आती है वो होते हैं खड़ी पाई वाले व्यंजन। ठीक है, इनके अंदर सीधी लाइन होती है तो सीधी लाइन के पैर के अंदर तिरछी लाइन आती है, तिरछी मात्रा आती है, तो उसको कहते हैं बेटा ये हमारे पदेन की मात्रा होती है। और जिन शब्दों के साथ, जिन व्यंजन के साथ हमारी खड़ी पाई नहीं होती, खड़ी लाइन नहीं होती, नीचे से गोलाई होती है, जैसे ट की होती है, ठ की होती है, ढ की होती है, ठीक है, इन व्यंजन के साथ हमारी पदेन की मात्रा उल्टे वी के आकार की होती है, इंग्लिश का उल्टा वी उसके आकार की होती है। ठीक है बेटा, तो इसको बेटा आपको याद करना है, इसको सीखना है किस प्रकार से मात्रा का प्रयोग होगा। आओ लिखना शुरू करें। जैसे हम बेटा बोलते हैं क्रम, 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 क आधे की आवाज़ है तो हम इसको पूरी पाई बनाने के लिए इसको आधा, ये ये खड़ी पाई है इसके पैर में हम र बनाया, साथ में म, क्रम। ठीक है, हाँ जी। फ्रेम, फ्रेम, फ, फ, ये खड़ी पाई है बेटा, ये ये सीधी लाइन है, खड़ी पाई है। फ्रेम, म, फ्रेम। प्रभात, प, प्र, प्र, भात। ये लाइन है बेटा, ये व्यंजन की इस लाइन को बोलते हैं खड़ी पाई। ठीक है, इसको बोलते हैं खड़ी पाई। प्रभात। अब आपको बेटा एक एक लाइन छोड़ के आपको लिखना है। आगे हम लिखते हैं बेटा प्रमोद। हाँ जी, प्रमोद, प, प्र, प्र, मोद, प्रमोद। हाँ जी, भ्रमण। अब बेटा जैसे हमने मैंने बोला था, एक हमारी जो खड़ी पाई होती है जिसके नीचे गोलाई आती है वो लिखते हैं। हम लिखते हैं बेटा ट्रक, ये हमने लिखा ट, ये ये गोलाई आ गई हमारी। ऐसी, इस ऐसी गोलाई, इसी प्रकार की गोलाई के नीचे ये हमारी पदेन की मात्रा इस प्रकार होती है। ट्रक, ड्रम, ये ड देखो, ये गोलाई आ गई बेटा, ये इसके नीचे उल्टा वी वाला आकार का पदेन की मात्रा, ड्रम। अब आपने बेटा एक एक लाइन छोड़ के इसकी दोहराई करनी है, सुंदर लिखना है, मात्रा की पहचान करनी है बेटा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।